महिला के काटे गए बाल घंटों तक बंधक बना कर रखा गया वजह आपको हैरान कर देगी महिला का आरोप था कि उसके बेटे के साथ गाउं की कलड़की फरार हो गई दोस्तो लड़की के फरार होने के बाद मा को दी गई बड़ी सजा गटना आपको चौका कर रख देगी जिले के अस्तावत अनक्षित्र के गाउं में एक महिला को गुरवार को बाल काट कर घुमाया गया उसे नौ घंटों तक बंधक बना कर रखा गया क्या था उस महिला का बुनाहर चलिये जानेंगे उससे पहले वीडियो को लाइक करें शियर करें और कॉमेंट जरूर करें वीडियो को पूरा देखें और अपनी राय जरूर दें दोस्तों महिला का रूप था कि उसके बेटे ने गाउंफ की एक लड़की के साथ प्रेम किया वो लड़की उसके साथ फरार हो गई उनके बीच प्रेम चल रहा था लड़की पक्ष को ये बात इतनी बुरी लगी कि उन लोगों ने दबंगई दिखाते हुए लड़के के गाइब हो जाने के एवज में लड़के की मा को उसके घर से उठा लिया और अपने घर पर 9 घंटों तक बंधग बना कर रखा इस दोरान उन सभी ने लड़के की माँ पर तरह तरह के जुल मढ़ाए लोगों ने लड़के की माँ के बाल काट दिये सर मुनवा दिया पुलिस के कहने पर कहा कि मेरी बेटी ले आओ तब हम बेटी के एवज में लड़के की माँ को रहा कहनेंगे अलाकि अस्तावा थाना की पुलिस कर्मी वहां पहुँची और कैसी भी करके उन्होंने बंधग बनी महिला को छुड़ा लिया इस सारी घटनाक्रम में पुलिस कर्मियों को गाउंवालों के साथ नो घंटे की कहा सुनी करनी पड़े और लास्ट में उन्होंने नो घंटे से बंधग बनी महिला को छुड़ाया पुरे गाउं में तनाव का महाल है तिहातन तोर पर गाउं में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई है समद में डियस पी सदर डॉक्टर शिवली नुमानी ने बड़ी कारवाई की बात कही है क्या कहेंगे आप इस बारे में अपनी राए जरूर दें